नमस्कार साथियों, आज हम लोग पहुंच चुके हैं बारहवें दिन में, यानी कि ट्वेल्थ डे। अभी हम लोग ये कमांड वगैरह जो है वो धीरे धीरे जो है आ, इसके ऊपर नज़र मारेंगे। आज मैं सिर्फ बताऊंगा कि ये क्या क्या है, करके नहीं दिखाऊंगा। आज हम थोड़ा सा क्रिएटिव सा काम करते हैं, तो लेट्स स्टार्ट। अच्छा, सबसे पहले हम लोग आ, ये मेनू जो थे हमारे, इनमें काफ़ी सारी चीज़ें जो है हमने नहीं देखी, वैसे हमने यूज़ कर ली, जैसे ग्रुप, अनग्रुप, कंबाइन और बाकी चीज़ें काफ़ी सारी। जैसे ये देखिए, ये आपका ग्रुप हो गया, कंबाइन हो गया, ठीक है, और शेपिंग में आपका वेल्ड ट्रिम और ये सारी चीज़ें, सिंप्लीफाई, फ्रंट बैक, इतना नॉट सो इम्पोर्टेंट, बाद में कभी यूज़ करेंगे। कन्वर्टेड टू कर्व्स बहुत अच्छा है, ठीक है। और उसके बाद एडजस्ट में हम लोग अभी काम करेंगे, एडजस्ट और आर्टिस्टिक मीडिया, ठीक है। ये blend, contour, envelope, extrude, bevel lens, इसमें से हम लोग काफ़ी कुछ कर चुके हैं, ब्लेंड कर चुके हैं। ये ब्लेंड टूल ही तो है सामने जो, जो ये जो दिख रहा है हमारे। और <clears throat> अभी आपके यहाँ पे जो भी करेक्शन है, ट्रांसफॉर्म है, एडजस्ट है, आज इसी पे ही हम लोग काम करने वाले हैं। ये पोजीशन, रोटेट, ये सब कुछ कर चुके हैं, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो एडजस्ट क्या है? एडजस्ट में सबसे पहले तो हम लोग पिक्चर्स के ऊपर काम करते हैं। तो सबसे पहले पेज को थोड़ा सा बड़ा करते हैं, फंक्शन एफ टू प्रेस करके, एफ टू प्रेस किया और उसको थोड़ा सा बड़ा किया, इंपोर्ट, इंपोर्ट का बटन मैंने सेलेक्ट किया और हम लोग कुछ भी यहाँ पे कोई भी पिक्चर ह्यूमन फेस का ले आएंगे, राइट। इस पे काम करते हैं। सबसे पहले इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा, इफेक्ट, एडजस्ट, कॉन्ट्रास्ट एंड बाकी चीज़ें हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। कॉन्ट्रास्ट, इन्हांसमेंट, ये अभी शुरुआत करते हैं इस पर। तो कॉन्ट्रास्ट में ये है, देखिए ये आपकी डार्कर शेड्स हैं, प्रीव्यू करेंगे तो ये यहाँ पे प्रीव्यू भी दिखाएगा, ये लाइटर शेड्स हैं, प्रीव्यू करेंगे तो यहाँ पे दिखेगा। देखिए लाइटर शेड को मैंने डार्कर कर दिया, वापस से मैं लेके जाऊँगा तो ये लाइटर शेड को वापस से लाइट कर देगा। ओके, तो ये गामा होता है, गामा होता है किसी चीज़ में कलर। ये मैंने इसका कलर जो है कम कर दिया, ये मैंने गामा बढ़ा दिया तो ज़्यादा ये सेचुरेट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये चीज़ जो है हम यूज़ कर सकते हैं। एंड ज़्यादा इसकी ज़रूरत पड़ती है, PhotoShop में हम इसको करके लाते हैं, यहाँ पे लोग कम ही करते हैं, पर फीचर इसमें दिया हुआ है। मैं कोई एक्चुअली ऐसी पिक्चर लेके आना चाहता हूँ जिससे सही में हमें पता चले कि हम क्या कर रहे हैं। तो लेट्स सी, हम लोग यहाँ पे कोई ऐसी पिक्चर लेके आते हैं जो ये सोनी के कैमरे से फ़ोटो खींची गई है और ये काफ़ी नाइकॉन से है, सॉरी नाइकॉन से है, राइट। तो ये पिक्चर पे हम लोग कुछ करते हैं <clears throat> इफ़ेक्ट्स का काम, कॉन्ट्रास्ट और ब्राइटनेस का। तो ये पिक्चर का ये हिस्टोग्राम आपको दिख रहा है। हिस्टोग्राम में आप अगर कुछ भी चेंजेस करते हैं तो ये यहाँ पे दिखते हैं सारे के सारे। ये देखिए हल्के हल्के। अब ये पिक्चर वैसे तो बहुत ज़्यादा अच्छी बन रखी है पहले ही। गामा एडजस्ट करेंगे सपोज़, तो गामा छेड़ने पे कलर इसका जो है वो छिड़ेगा। देखिए ये गामा बढ़ाने का मतलब ये है कि जो रंग है वो बढ़ जाएंगे, ज़्यादा ओवर सैचुरेट हो जाएंगे। और मैं इसको कम करता हूँ तो रंग जो हैं वो डल हो जाएंगे, कम पड़ जाएंगे, जैसे स्याही कम हो उसके अंदर, राइट। तो ये गामा का ये काम होता है। जैसे आ, ये आप देख रहे हैं, ये अभी थोड़ी सी इमेज जो है वो डीसैचुरेट होगी, यानी कि कलर उसमें कम हो गया। तो ये चीज़ होगी। मैंने इसको कैंसिल किया, एक्चुअली पे आ गए वापस, एडजस्ट लोकल इक्वलाइजेशन। अब देखिए ये है, ये इसको थोड़ा सा प्रीव्यू करके मैं दिखाता हूँ। ये इसको थोड़ा सा दूसरे लुक में ले जाएगी, जैसे आर्टिफिशियल लुक होता है वैसे पेंटिंग स्टाइल का, थोड़ा सा मोज़ैक टाइप का, उस टाइप का ये इफ़ेक्ट इसमें लगाएगी। और it take little more time, expected नहीं था। फाइल एक्चुअली बड़ी लग रही है, टिफ फाइल है। ओके दिस इज़ सॉरी, ये मैंने टिफ फाइल ले ली, तो टिफ फाइल में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है। तो whenever you work with the TIFF files, you only have to use TIFF file when you are printing into high resolutions. Normally आप जेपीजी या पीडीएफ यूज़ कर सकते हैं, वो आपका काम चलाएगी, उतना स्पीड जो है वो इतना कम भी नहीं करेगी, काफ़ी तेज़ी से काम करेगी। तो कहीं क्रैश ही ना कर जाए। वेल uh, उम्मीद तो यही है कि ये क्रैश कर गया है, देखते हैं, थोड़ा समय लेगी ये, इसको करके देखते हैं। कट।
Let's start. तो पहली वाली जो इमेज थी वो टिफ होने की वजह से, ये भी वैसे टिफ ही है, बट मैं कोशिश करता हूँ कि आपको जेपीजी इमेज जो है वो यहाँ पे लाऊं ताकि वो इमेज बहुत बड़ी ना हो। ये जेपीजी इमेज है, ओके। तो ये जेपीजी इमेज है, इस पर हम लोग अभी इफेक्ट जो लगाने वाले थे वो था एडजस्ट लोकल इक्वलाइजेशन प्रीव्यू। ये थोड़ा सा फास्ट काम करेगा फोटोग्राफ के ऊपर। तो इससे क्या होगा, देखिए ये इक्वलाइज करता है, ये बैलेंस जो है ग्रेन्स टाइप का इफेक्ट देगा। और समटाइम्स ये काम का होता है, समटाइम काम का नहीं भी होता, ये कम ज़्यादा करके आप दोबारा से प्रीव्यू कर सकते हैं। तो ये इफेक्ट आपको इस हिसाब से मिल जाएगा, ओके। तो ये थोड़ा सा स्मूथ हो गया, और मैं बढ़ाता हूँ थोड़ा सा ये और इसको स्मूथ कर देगा, बट ये अजीब सही है, मैंने कभी इसको ज़्यादा यूज़ नहीं किया। ओके, देन अभी हम लोग आगे पहुँचेंगे, एडजस्ट पे आ गया टोन कर्व। ये थोड़ा सा अच्छा है, यूजेबल है। टोन होता है, ये होते हैं मिड टोन्स, ये आपका डार्कर वैल्यूज़ यानी कि मिड टोन, लाइट टोन्स और डार्क टोन्स। इसको हम लोग अगर थोड़ा सा बढ़ाते हैं तो इमेज को प्रीव्यू करते हैं, आप देखेंगे ये थोड़ा लाइट हो गया है। तो टोन कर्व से इसको हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं। इसको मैं नीचे की तरफ लेके जाऊंगा तो ये डार्क हो जाएगा, ठीक है। इसको बिल्कुल बैलेंस करके चलना चाहिए। ये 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 ऐसे करके इस तरफ से प्रीव्यू और ये तो अपनी पिक्चर्स को अगर ये आपको थोड़ा बहुत काम करना है तो यहीं पे ही आप कर सकते हैं, ठीक है। ये फ्री हैंड, बाकी ये देखिए ये, ये थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का भी करना है आपको तो वो भी कर सकते हैं कि कहीं कहीं करे कहीं कहीं ना करे। ये देखिए ये इसने यहाँ पे इफेक्ट किया है, यहाँ पे मैंने हाई टोन्स को थोड़ा सा बढ़ा दिया, प्रीव्यू करूँगा तो ये डार्कर शेड्स को थोड़ा सा कम कर देगा। जैसे मान लीजिए ग्रे कलर मुझे डार्क करना है तो मैं इसको नीचे की तरफ ले आऊँगा, थोड़ा और नीचे, तो ये देखिए ये डार्कर शेड्स और डार्क हो जाएंगे। That's how we can control the colour saturation और बाकी चीज़ें। तो उसके बाद आपका आ गया एडजस्ट कलर बैलेंस और ब्राइटनेस। ये काम की चीज़ है, ठीक है। हम ब्राइट, मैं इसको यूज़ करता रहा हूँ काफ़ी। मैंने ब्राइटनेस बढ़ाई, ठीक है, थोड़ा सा कंट्रास्ट इंक्रीज़ किया और इंटेंसिटी मैं थोड़ी सी कम कर रहा हूँ। ये इंटेंसिटी ये थोड़ा सा सॉफ्ट कर देगी इसको, थोड़ा और ब्राइट करता हूँ। ओवर एक्सपोज हो रहा था ये, नहीं ये ज़्यादा हो गया। प्रीव्यू यहाँ तक ठीक है, थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट तो ये पिक्चर थोड़ी सी बेटर लग रही है मुझे। कंट्रोल सी, मैंने इसकी कॉपी बना ली, इसको यहाँ रख दिया, कंट्रोल वी, और ये देखिए कंट्रोल जेड, ये पहले की पिक्चर थी, कंट्रोल we जो मैंने चेंज की। तो ये देखिए दोनों पिक्चर्स के बीच में डिफरेंस आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड पे जो है ये पहले की इमेज थी, ये मैंने बाद में चेंज की, तो ये इस तरह से डिफरेंस आपको मिलेगा, राइट। इसको हम करते हैं डिलीट, आगे चलते हैं एडजस्ट पे ही। उसके बाद आ गया आपका कलर बैलेंस। तो कलर बैलेंस में पहले, पहले मैंने पिक्चर को ब्राइटनेस, कंट्रास्ट, इंटेंसिटी, ये तीन चीज़ों को ऊपर नीचे करके अपने हिसाब से हमने यूज़ किया। जो भी आपको कई बार होता है एक्सपोजर ज़्यादा होता है, ब्राइटनेस ज़्यादा होती है, कम होती है, तो उसको एडजस्ट वहीं पे कर सकते हैं, वो काम की चीज़ है। उसके बाद आ गया आपका कलर बैलेंस। आपको लग रहा है कि इसके अंदर कलर जो है वो ज़्यादा कम है तो आप बढ़ा सकते हैं। जैसे रेड कलर है, आपने रेड थोड़ा सा इसमें इंक्रीज़ किया, प्रीव्यू देखिए, ये देखिए थोड़ा सा पूरी इमेज में ही रेड कलर बढ़ गया। अब मैं थोड़ा सा इसमें ग्रीन और ब्लू ऐड करता हूँ तो देखते हैं क्या बनता है। हाँ, थोड़ा सा और ब्लू ऐड करते हैं तो ये, तो इस तरह से टोनल वैल्यू आप इसकी चेंज कर सकते हैं। मैं मजेंटा में करूँगा तो ये मजेंटा शेड हो जाएगी, थोड़ा सा ग्रीन साइड में करूँगा तो ये ग्रीन साइड में चली जाएगी। तो इस तरह से आप अपनी रिक्वायर्ड टोन भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो जैसे शेडोज़ को ना इफेक्ट करे वो भी ठीक है, हाईलाइट को भी ना करे वो भी ठीक है। तो ये देखिए अगर मैंने यहाँ पे चेंज किया तो ये सिर्फ एक ही चीज़ को कर रहा है, वो भी मिड टोन्स को, ठीक है। तो ये है, आपको शायद अभी इसका इतना ज़्यादा यूज़ ना आए, बट इन फ्यूचर जब आप काम करेंगे तो आपका ये चीज़ काम में आने वाली है, ठीक है। इसी तरह से एडजस्ट में आगे आपका ह्यू एंड सैचुरेशन, ये भी ठीक है। ह्यू होता है कलर, कलर मतलब जैसे ये है, ह्यू अगर मैं चेंज कर दूंगा तो इसका रंग एकदम बदल जाएगा। ह्यू देखिए ये ह्यू बदल गया, रंग ही बदल गया। तो मैं रीसेट करता हूँ इसको। आगे आ गया सैचुरेशन। सैचुरेशन होता है कितना डार्क और कितना डेप्थ में कलर जाएगा। सैचुरेशन का मतलब जैसे एक चम्मच हम एक ग्लास में चीनी घोलेंगे तो वो कम सैचुरेटेड होगी, अगर तीन चम्मच घोलेंगे तो वो ज़्यादा सैचुरेशन हो गई। एक समय आएगा उसमें चीनी ज़्यादा घुल ही नहीं पाएगी, तो उसका सैचुरेशन पॉइंट आ गया। तो ये इस तरह से आप इसको आ, ये देख सकते हैं बिफोर आफ्टर। सैचुरेशन ठीक है, इसको ज़्यादा नहीं छेड़ते। ये लाइट है, कितनी लाइट में आप इसको देख रहे हैं, ये सारा कुछ। ये PhotoShop में ज़्यादा अच्छा होता है वैसे, PhotoShop लाइट रूम में। उसके बाद आ गया आपका सिलेक्टिव कलर। सिलेक्टिव कलर ठीक है, बट ये सिलेक्टिव कलर जो है अगर आप <laughs> छेड़ना चाहते हैं तो मान लीजिए आपके पास रेड्स हैं तो रेड में आपने बढ़ा देंगे तो खाली आपका वो रेड स्टोन ही बढ़ेगी। तो येलो है तो येलो में जाइए आप, खाली येलो को बढ़ा दीजिए, तो आप ऐसे कंट्रोल कर सकते हैं येलो को। तो ये आपका इस तरह से काम करेगा। तो ये आपका जो जो ये है ये PhotoShop में ज़्यादा अच्छे से काम करता है। बाकी मेरे ख्याल से देखिए अभी हमें थोड़ा सा आ, कोरल की तरफ रहना चाहिए। ये PhotoShop के टूल की तरह काम कर रहे हैं सारे। अब देखिए हम लोग इसमें जो काम का है मेरा, मैं आपको बता रहा हूँ, वो है मेरे हिसाब से आर्टिस्टिक मीडिया। ये देखिए तीसरे पे आर्टिस्टिक मीडिया। तो आर्टिस्टिक मीडिया क्या है, इससे हम किसी तरह का भी आर्ट बना सकते हैं। मैंने ये ब्रश पकड़ा और मैंने इस पर सपोज़ ये बनाया, राइट, ये तो ये क्रॉस, ये देखिए <clears throat> मेरा जो ब्रश है उसका स्ट्रोक ये इस तरह से ले रहा है। तो उसके बाद आप इसको जो है कैसे भी यूज़ करो, कैसे भी चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और उसके बाद जैसे ये ब्रश अलग है, ये ब्रश अलग था, ये ब्रश देखिए, ये ब्रश का भी फ़र्क है, आ गया। ये ब्रश में मैं करूँगा तो ये सेम वो देगा। आप पिछले वाले जो था वो अलग चीज़ थी, वो ये था, ठीक है। ये वाला और वो वाले में फ़र्क है। ये मैं अगर पकड़ता हूँ, ऐसे करता हूँ तो ये ऐसे आएगा, स्ट्रोक का फ़र्क आ जाएगा, राइट। तो इसी तरह से हम नीचे अगर आते, इसी में नीचे आते जाएंगे तो हमें इसमें बहुत कुछ आर्टिस्टिक मिल जाएगा। मैंने पहले भी ये सिखा रखा है, बट मैं अभी इसकी एप्लीकेशन आपको बता रहा हूँ। तो मैंने यहाँ से ये पकड़ रहा हूँ और मैंने कुछ यहाँ पे ड्रॉ करना है, तो लाइक this way. ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो रहा है तो मुझे इसको कम कर देना है। ये देखिए ये कम स्पेस आ गया, स्ट्रोक कम और कम, इस डेप्थ और उसकी बढ़ जाएगी। 25 पे करूँगा तो और ये थोड़ा सा आ, अलग से आएगा। तो ये हम डिज़ाइनिंग में इस्तेमाल करेंगे। मैंने पहले भी आपको ये करके दिखाया था। <clears throat> अभी इसमें कुछ डिज़ाइन ऐसे हैं जैसे ये ये रेडीमेड ही है। सपोज़ मेरे पास मुझे कोई स्टार बनाना है, तो स्टार के लिए मेरे पास ये मैंने माउस से ड्रॉ कर लिया। तो इस तरह से आ, यूज़ किया जा सकता है। यहाँ पे जैसे ये है, मैंने ए को यहाँ से हटा दिया, यहाँ पे स्पेस है, राइट। तो ये मेरा स्टार हो गया ये। तो ये मैंने इसको इस तरह से लोगों को बनाया। तो चीज़ों को सिंपल तरीके से मत बनाएं, थोड़ा सा उसमें अपना डिज़ाइनिंग का तड़का ज़रूर लगाएं, अच्छा रहेगा थोड़ा सा। और तो इस तरह से सपोज़ आपने यहाँ पे इसका फॉन्ट भी चेंज कर दिया है, सपोज़ ये है and it's called blue star, okay.
इसको शिफ्ट पेज अप कर दिया मैंने, थोड़ा सा और बड़ा कर दिया, तो ये इस तरह से हमारा पहला डिज़ाइन आर्टिस्टिक मीडिया को यूज़ करते हुए हमने बनाया। इसको भी थोड़ा साइड पे करते हैं, इसके बाद कुछ और ले लेते हैं। डिज़ाइंस तो यहाँ बहुत ही ज़्यादा हैं और इसको यूज़ करना भी आना चाहिए। सपोज़ मेरे पास कुछ चीज़ें हैं इस टाइप की, मैं ब्रश में ऐड करता हूँ। मुझे कुछ बनाना है फ्रूट्स के साथ, और मैं यहाँ पे ढूंढता हूँ फ्रूट्स कहाँ पड़े हैं। यहाँ सपोज़ ये पकड़ लेते हैं हम, ये मैंने टूल पकड़ा, ये कैंडीज़ के साथ है, तो कैंडी वाले टूल को मैंने यहाँ पकड़ लिया। थोड़ा सा मैंने कैनवस को F2 से इंक्रीज़ किया, सो ये तो बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, बहुत ज़्यादा बड़ा, तो मुझे इसको थोड़ा सा कम करना पड़ेगा। मैं इसको कम कर देता हूँ। यस, थोड़ा ठीक हो गया है, 50 पे कर लेते हैं। अब इसको बना के देखते हैं। अरे segment randomly by direction, okay. Candies को हमें बढ़ाना है बेसिकली, क्वांटिटी कैंडीज़ की मुझे कम लग रही है, तो कैंडी को हम बढ़ाएंगे इस तरह से। कैंडी को बढ़ाया और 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 ज़्यादा कंट्रोल्स हमें यहाँ पे इसके मिलने चाहिए। चलो let's try C A N, star को हम थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। ये कैंडी लिखी तो है बट कैंडी इतनी ज़्यादा पड़ी नहीं जा रही। चलो ठीक है, इसको हम दूसरी तरह से यूज़ कर लेते हैं। अगर आपको इस तरह से डिज़ाइन में, डिज़ाइनिंग की ये खासियत है, एक जगह आपको समझ में ना आए तो उसको आप दूसरी जगह से यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है मैंने कैंडी के स्पेलिंग ठीक लिखे होंगे। तो जैसे हम लोग कैंडीज़ पे काम कर रहे थे, कैंडीज़ के लिए क्या है कि आपको थोड़ा सा पेज बड़ा बनाना पड़ेगा। यहाँ पे आपने उसकी सिलेक्शन ले ली कैंडीज़ की, सो अब आप लिखिए सी A N, N अच्छा नहीं बना, थोड़ा स्पेस देते हैं इसको, N T Y candy. Okay, तो सी को मैं बड़ा कर लूँगा जितना मुझे चाहिए, ए को भी थोड़ा सा लिटिल बिट। तो ये हमारी कैंडी हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसको छोटा नहीं करना है, छोटा करने से वही दिक्कत आएगी। हमें इसको पहले कन्वर्ट टू बिट मैप कर लेना है। बिट मैप कर लिया तो ये ऑब्जेक्ट अब हमारे लिए यूजेबल हो गया, हम इसको किसी तरह से भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो ये आपका हो गया आर्टिस्टिक मीडिया वाला। इसके बाद आप आ, कुछ पार्टी इवेंट मान लीजिए बना रहे हैं, कोई लोगो टाइप इस तरह से, and party to night, party to night के लिए हम लोग कुछ फॉन्ट अच्छा सा यूज़ कर लेते हैं। ओके, पार्टी टू नाइट, हाँ कैपिटल में कभी भी <clears throat> इटैलिक यूज़ नहीं करना है। ओके, पार्टी टू नाइट, और यहाँ पे हम लोग छत पे जो है वो गुब्बारे लगा लेते हैं, अगर हमें गुब्बारे मिल जाते हैं तो। लेट्स सी, मैं कहता हूँ ये भी लगा लेते हैं, कोई मसला नहीं है। नहीं, ये इतना अच्छा नहीं लग रहा है, इसको कुछ और बनाते हैं। मैंने बैलून्स ढूंढ रहा हूँ मैं, let me check for the balloons. ठीक है, पार्टी टाइम, तो इस तरह से मैं, ठीक है, ये मेरा हो गया party time. Shift page down, party time को पकड़ के ऊपर करने की कोशिश करते हैं, नहीं पकड़ा जा रहा है, शिफ्ट पेज अप। ठीक है, तो ये कुछ पार्टी वाला जो है बोल्ड करना पड़ेगा हमें थोड़ा सा अच्छा दिखाने के लिए। तो ये आर्टिस्टिक मीडिया आपका थोड़ा बहुत काम इसमें आ जाएगा। ठीक है, अब हम थोड़ा प्रैक्टिकल लोगोस के ऊपर चलते हैं। आ, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे हम लोग और क्या कर सकते हैं बैकग्राउंड में लोगोस। आज के लिए आपकी प्रैक्टिस है KFC। ये थोड़ा टेढ़ा है, लाइक KFC लोगो, आपने इसको सर्च किया, सर्च करने के बाद हम इसको पकड़ लेते हैं, इसको सेव एज डेस्कटॉप। आपको ऐसे ही रिपीट करना है जैसे मैं कर रहा हूँ। आज आपको आर्टिस्टिक मीडिया और जो ये लोगो मैं बना रहा हूँ इस पर काम करना है और इस पर अच्छे से प्रैक्टिस करना है। देखिए अब मैंने आपको एक बताया था कि इस पर ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है नहीं जब तक आपको वाकई ही उसकी ज़रूरत ना हो, आई I mean mean, वो ना बन पाए। तो मैंने बताया था क्विक ट्रेस कर लीजिए। क्विक ट्रेस करने से क्या होता है कि वो लाइटर डार्कर शेड्स के अंदर डिफ्रेंशिएट करता है और उसको आ, अपने आप सेपरेट कर लेता है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से इसने इसको सेपरेट कर लिया है। अब अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं ब्लू कर लूँ, राइट, मैं चेंज कर सकता हूँ कलर्स को बिट मैप से। तो ये आपको प्रैक्टिस करना है आज। ये देखिए जो मैंने किया कैसे किया, ये देखिए ये मैंने ब्लू कलर फिल किया। अब मैं कंट्रोल पकड़ रहा हूँ, इसको पकड़ूंगा तो पूरा ऑब्जेक्ट पकड़ा जाएगा, कंट्रोल पकड़ूंगा तो सिंगल ऑब्जेक्ट पकड़ा जाएगा। तो कंट्रोल आर, जिसको मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ कंट्रोल से, कंट्रोल आर और कंट्रोल पकड़ा हुआ मैंने, तो जिसको कंट्रोल से क्लिक करता हूँ ऐसे करूँगा तो पूरा ऑब्जेक्ट सिलेक्टेड होगा और आठों के आठों नोट्स दिखाई देंगे। कंट्रोल पकड़ रहा हूँ तो वो छोटा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट होगा, जो मैंने पहले एक्टिविटी की वो मैं रिपीट कर रहा हूँ। तो that's how you can make it. Okay, अब थोड़ा सा इसमें ब्रीफ और कर लेते हैं कि ये वाला हो गया ट्रेस, और ट्रेस आ, ये टेक्निकल इलिस्ट्रेशन है या लाइन ड्राइंग है, तो ये लाइन ड्राइंग है। तो इसने मुझे ऑप्शन दे दिया कि ये मेरी लाइन ड्राइंग है। तो ये लाइन ड्राइंग के लिए आप डिटेल थोड़ी सी मैं प्लस करता हूँ, ठीक है, इसमें समय लगता है, राइट। तो मुझे इसने क्या बना के दिया, ये देखिए ये क्या बना दिया भाई, ये तो किसी काम का नहीं है, ये हमारे किसी काम का नहीं है क्योंकि इसमें डिटेल्स बहुत ज़्यादा मोटी मोटी हैं। तो टेक्निकल इलस्ट्रेशन में करके देखें, लेट्स सी, नो वही कर रहा है ये सेंटर लाइन, आउटलाइन। आउटलाइन पे शायद मुझे कुछ ना कुछ डेटा मिल जाएगा इसका, स्केच टाइप जो होता है। हम्म ठीक है, ओके। तो इसने इसको इस तरह से आउटलाइन में लिया है, तो ये काफ़ी अच्छा वैसे इसने ट्रैक कर लिया है। अब तीसरा हम जो है वो पकड़ते हैं यहाँ पे आउटलाइन ट्रेस में line art, logo, detail logo, low quality image and high quality image. अब देखिए हाई क्वालिटी इमेज में आप यहाँ पे इसकी डिटेल, स्मूदिंग, बाकी चीज़ें, काफ़ी चीज़ें आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए अगर मैं डिटेल कम करता हूँ तो ये आंखें चली गई, यहाँ पे डिटेल बढ़ाता हूँ तो ये थोड़ा सा और कैप्चर कर रहा है। देखिए कितना बढ़िया से इसने कैप्चर किया है। डिटेल मैंने और इसमें डाल दी तो लेट्स सी, ऑलमोस्ट वही। तो ये अगर आपके पास बड़ी हाई क्वालिटी इमेज पड़ी है तो ये आपका काम करता है। तो आज इस पे आपने काम करना है। KFC का लोगो डाउनलोड करिए और उसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करते हैं। लेट्स सी, हमारे पास कुछ है पेंटिंग्स, राइट। मेरे पास एक पेंटिंग की मैंने पिक्चर डाउनलोड की है। लेट्स ट्राई कर, let's try on that picture. ये मेरे पास एक पिक्चर है, इसको एक आउटलाइन क्विक ट्रेस करके देखते हैं कि इसको इसको किस तरह से पड़ता है इस इमेज को। कॉरल शायद हमारे किसी काम में आए। हाँ ग्रेट, अच्छा है। ये देखिए, ये मेरे पास ये पिक्चर है और ये मेरे पास एडिटर उसका पेंट वर्जन हो गया। अब मैं इसका कलर चेंज करना चाह रहा हूँ, मैं इसको चेंज कर देता हूँ, मैं इसको ऑरेंज कर देता हूँ, मैं इसको ब्लू कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये मैंने इसको ब्लू कर दिया। इसका छाता मेरे को ये अच्छा नहीं लगा, मैंने इसको येलो कर दिया, फिर इसको यहाँ येलो कर दिया। तो ये ये मैं समझाने की मेरी सिर्फ इतनी मंशा है कि जो क्विक ट्रेस है उसको आप बहुत बढ़िया से यूज़ कर सकते हैं अपने डेली वर्क में एज ए आर्ट। जैसे मैंने ये करके दिखाया, अभी हम इसको राइट पे रखते हैं। अभी किसी ह्यूमन पिक्चर को लेते हैं, किसी इंसान की पिक्चर को लेते हैं। लेट्स सी, ये भाई साहब नहीं लेते, कोई और अच्छी सी पिक्चर लेते हैं। आ, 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 कहाँ गई टेक्निकल या test print, and we will take like, ये देखिए, ये भाई साहब हमारे पास पड़े हैं, टी शर्ट का डिज़ाइन है। अब इस पे ट्रेस करते हैं हाई क्वालिटी इमेज। अब कोरल हल है, अब हमारी हेल्प करता है इसमें कि नहीं, ये देखते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो हमें क्विक ट्रेस से मिल जाएंगी, बाकी हम कुछ बना भी सकते हैं। तो ये हमें बहुत ज़्यादा कोरल हेल्प करता है इस चीज़ में। तो इस पे प्रैक्टिस आज आपको करनी है। इनफैक्ट एक दिन नहीं, दो चार दिन प्रैक्टिस करिए इस पर, ये आपके बहुत काम आएगी चीज़। वेरी गुड, वेरी गुड। अभी इसको क्या इसने बनाया है मैं पहले आपको बना के दिखाता हूँ। ये देखिए, देखिए ये है और ये है, इसने काफ़ी हद तक जो है ये डिज़ाइन कैप्चर कर लिया है, ठीक है। आप देखिए ये डिटेल्स जो हैं ये वाली, बस एक यही एक ड्रॉबैक होती है जो आपको रिमूव करनी पड़ती है। ये देखिए ये डिटेल इसमें ऑलमोस्ट आ ही गई है, बट ये फीचर जो है अगर आप ये देखें इस पिक्चर में, ये फ्रॉक में अगर हम देखते हैं तो ये जो ब्रश स्ट्रोक्स थे, इसने हर किसी के स्ट्रोक के बाहर एक वाइट हल्का सा लाइन दिया है, तो ये नन पे है लाइन जो है। तो मैं इसको अगर किसी लाइन से भर देता हूँ, सपोज़ मैं सारी फ्रॉक सेलेक्ट करता हूँ, पहले मैं अनग्रुप कर लेता हूँ, अदरवाइज सिलेक्शन होगा नहीं। इसको करता हूँ और इस सभी को मैं वाइट कर लेता हूँ, तो ये मुझे मिल रहा है। ब्लैक कर देता हूँ तो ये, तो अब थोड़ा सा मुझे ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है एज़ कंपेयर टू दैट। तो इस तरह से आप चेंजेस करके आपने कई लाइन ड्राइंग्स, पेंटिंग्स, अब ह्यूमन फेस हमने अभी तक नहीं करके देखा, ह्यूमन फेस भी एक बार करके देख लेते हैं। हम्म, कोई क्लोज़अप हो तो अच्छा रहेगा। ये पकड़ लेते हैं, ये कैटरीना की फ़ोटो हमने ली और हमने यहाँ पे इसको लगाया। अगेन थोड़ा सा इसके बीच में कर रहे हैं। Quick trace, quick trace, high quality image, reduce bit map, keep original. ये कह रहा है कि जो बिट मैप पहली है उसको रखना है, मैंने को मैंने उसको बोला कि नहीं रखना है। I have chosen not nothing to worry. अब it will take some time because detail काफ़ी ज़्यादा है, इसको नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स बहुत ज़्यादा <clears throat> बनाना पे पड़ेंगे। आज की क्लास में आपको मैंने बहुत कम बताया है, बट जो भी बताया है इसका प्रैक्टिस ज़रूर करिए। ये सही से अगर आप यूज़ करेंगे तो ये बहुत सारा आपके काम में आएगा। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। क्विक ट्रेस, पावर ट्रेस और जो ब्राइटनेस कंट्रास्ट करना, इमेजेस के साथ खेलना, ये इसमें आपको मिल जाएगा, राइट। तो ये हमारी पिक्चर ऑलमोस्ट इसने रेंडर कर दी है और ओके। अब देखिए इसमें कमी आएगी क्योंकि ये फ़ोटोग्राफ्स बहुत ही हाई रेजोल्यूशन है और अपना ये देखिए, ये मैंने साइड पे कर लिया। अब ये इसने इसका ये कैप्चर किया है, ये मैंने आपको इसकी कमी दिखाने के लिए किया है। अब ये देखिए, ये जहाँ पे भी इसको आउटलाइन दिखती है, ये वहाँ पे वाइट सा एक ये इस तरह से आउटलाइन बना देता है। ये चीज़ ऐसे, ये चीज़ की स्मूदिंग नहीं कर पाता है ये, तो 100% सक्सेस रेट नहीं होता है बिकॉज ये पिक्चर तो डॉट से बन के बनी है, पिक्सल से बनी है, और वेक्टर में जो है उसको पिक्सल से समझ में नहीं आता, उसको मैथमेटिकल कैलकुलेशन करनी है हर एक चीज़ की, एक एक हिस्से को। देखो 786, 786 ऑब्जेक्ट इसने बनाए हैं। ये देखिए 786 ऑब्जेक्ट्स ऑन लेयर 1। तो ये चीज़ इसने ड्रॉ करी है। हालांकि आई कैप्चर ठीक ठाक ही हुआ है, not very bad, not very good. तो आज के लिए इतना ही, आप इसकी प्रैक्टिस करिए और मिलेंगे हम लोग अगले एपिसोड में। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, Davinder Sharma.